असलाम के विवेर्स मैं हूँ शेफ शेकुफता और रेलेकम टो माई चैनल मशूर्ट वायन फैमिली रिव्यू विवेर्स में आज आलो के जटपट का बाप बना रही थी जो के बहुत टेस्टी और बहुत मज़िदार बनते हैं और सोचैस के रेस्पी आपके साथ भी शेयर करूँ तो इसके लिए मैंने आलो ले लिया हैं तीन से चार आप आलो ले लें दो के उसको पील करने के बाद उसको इस तरह से कदुकश कर ले पहले मैंने एक वीडियो डाली है जिसमें मैंने बारिक बारिक जैसे फ्रेंच फ्रा स्टाइल से मैं बना रही थी यह भी बहुत मज़दार से बनते हैं तो इस तरह से आलूब जो हैं पील कर लेंगे पील करने के बाद हम इसको कदुकश लेंगे कदुकश लेके इस तरह से यह देखें हैं असानी करने के बाद अगला प्रोस्स क्या एग मैं आपको बतातु ये किस तरह बनेगे देगा दो अंडेल ये इसको अच्छी तरह से फैंट लेंगे इसको इसके बाद ये देखें पोटैटो का कलर कितना खुबसूरत आ गया ये जो मैंने पोटैटो को जो मैंने कदूकश किया था इसको अच्छी तरह से मैंने दो तीन पानी में अच्छी तरह से धोल लिया दो तीन पानी में मतलब दो तीन दफा सको अच्छी तरह से धोल ले और इसको अच्छी तरह से दबा दबा के हाथ में इस तरह ले लेके दबा दबा के इसका सारा पानी निकाल ले ले और ये देख तो ब्लैक पेपर, काली मिर्च का पॉर्डर और गरम मसाला भी डाल सकते हैं लेकिन मैं नहीं डाल रहा हूँ अब इस स्पाइसिस को इसमें मिला देंगे देखें वर्स, तमामें स्पाइसिस और अंडे वगारा जो हैं, हमनें मिला दियें अब ये बीच में जो है, ये कॉर्ण स्टॉर्च देख लें, तक्रीबन दो चमच कॉर्ण स्टॉर्च ये भी जाएगा इन सब को मिलाके, अच्छी तरह से हाथ से हम इसको मिक्स कर लेंगे ये देखें वर्स, अंडे आप फैट लें आपकी मर्जिये, नहीं फैट लें अंडे तो कोई बात नहीं मिक्स तो होई जाएगा जब आप आप से या स्पून से, मैं नहीं कर रही हूँ क्योंकि हाथ से काम एजिली और बहुत अच्छी तरह से हो जाता है, ये देखें, ये अच्छी तरह से सारा मिक्स होगी, अब ये जो बैटर है हमारा ये तयार होगी आलू और कार्ण स्टार्च का ये देखें, अब इसके नहीं देकें कबाब बनुरहे अब इस तरह बनाते जाएंगे और इसको फ्राइव कर लेंगे देखें इश profession है पैन लेंगे एक नन इस ट्रिक पैन लेकर उसमें हम थोड़ा जितना करे शरोफ प्राइज अराम से जुए के था काभ और चीट करें, कभाब में करेंगे करें अनद करें दीन हम, इस तरह से करए समाम कबाब बना लेंगे। विवर्स कितना प्यारा ब्राॉन कलर आया है मोटन ब्राउन कलर अच्छी तरह से यह जब पड़ आए और गोल्डन ब्राउन कलर हो जाए तो इसको आप डिश आउट कर लें और मैं अभी डिशाउट करके आपको दिखाते हूं कि इसका लोग कैसा आता है। देगें विवर्स मज़दार से पोटाइटो कबाब बनके तयार हैं। इसी से मिलती जुलती रेसिपी मैंने पहले भी डाली है। आप भी देख लेगा उस तरीके से बनाएंगे तब भी बहुत मज़ेदार बनेगे। आप इसको जैसे जी चाहें बनाए और इसको खाएं और यह देखिए कि मैने इसमें Corn Starch जो है Corn Flour जो है वह डाला है आप चाहें तो मैदा भी थोड़ा सा डाल सकते हैं लेकिन Corn Starch यै Corn Flour डालने से जायका ज्यादा अच्छा यह थै तो अगर आप चाहें अग के बगार भी बन सकता है लेकिन अग के साथ बहुत अच्छा मनता है अन्ड़ा डालने तो जहादा बहुत बस अच्छा इसको जरूर बनाईएगा और भाईएगा भाईएगा नि Sum और चाहें भाईगा ये चाहिग के सब्सक्राइब करना ना भूलें, दूआओं में याद रखें, आला हाफिज